आज का टॉपिक रहने वाला है evaporation evaporation हम किसको बोलते हैं? Evaporation change of a liquid यानी लिक्विड का वेपर में चेंज हो जाना at any temperature below its boiling point कोई भी टेम्परेचर उसके बॉइलिंग पॉइंट से नीचे, उसका क्या हो जाना? लिक्विड का वेपर में चेंज हो जाना evaporation कहलाता है। अब कौन कौन से factor हैं जो evaporation को अफेक्ट करते हैं? पहला सरफेस एरिया सरफेस एरिया यानी किसी भी, इसको हम ऐसे समझ सकते हैं, यानी अगर हम कपड़े सुखाते हैं तो कपड़ों में भी जो वाटर होता है वो इवेपोरेट होता है। तो अगर हमारे कपड़े क्या होंगे, हम फैला फैला के रखेंगे तो जल्दी सूखेंगे तो सरफेस एरिया अगर बढ़ेगा, ये ग्रेड अगर बढ़ेगा तो evaporation भी बढ़ेगा। अगर कपड़े को हम एक साथ रख देंगे तो evaporation कम हो जाएगा। इंक्रीज इन टेम्परेचर अगर हमारा टेम्परेचर बढ़ेगा तो जो evaporation है वो भी बढ़ेगा। टेम्परेचर बढ़ने से जितनी गर्मी होगी उतनी जल्दी क्या होगा इवेपोरेट होगा। उसके बाद है ह्यूमिडिटी ह्यूमिडिटी यानी उमस, यानी जो हमारा वाटर पार्टिकल्स होते हैं हमारे एटमॉस्फेयर में, अगर वो ज़्यादा है तो evaporation हमारा कम हो जाएगा। और विंड स्पीड यानी ज़्यादा हवा आएगी तो वो चीज़ जो है वो जल्दी इवेपोरेट हो जाएगी। Evaporation कॉजिंग कूलिंग यानी जो particle of liquid absorb energy from the surrounding to regain the loss energy during the evaporation. क्या क्या डिफरेंस है evaporation एंड बॉइलिंग? Evaporation क्या एक सरफेस फिनोमिना है, जबकि बॉइलिंग क्या होता है, पूरे बल्क का होता है। Particle from the surface gain enough energy to overcome the force of attraction of liquid and change them into the vapour. जबकि यहाँ क्या होता है, पार्टिकल ऑफ बल्क में जो होता है वो पूरा लिक्विड चेंज हो जाता है वेपर में। जैसे एक गैस पे पानी का गर्म होना और वेपरेट यानी किसी कपड़े का सूखना। तो ये था topic evaporation, factor affecting evaporation.